वेल्कम बेक टू माई चैनल मेडिकर बाटरी टेक्नोलोजी स्वीडियो आज के आप लों के साथ एक टेकल शियर करने जा रही हूं पराना टेस्ट हो हो उसकी जगह परो थरॉंबिन टाई मटीफिक तीेन जादा स्पविक हैं लेकिन जासा बेक्ट के पास टेस्ट अवेलेबल नहीं है इसलिए उनको भी बीकी सिटी से ही उसारा करनाा है ब्लॉटिंग टाइम और कोई भी अगर पेशिन को गीडिंग डिस ओर हो जैसे के भी इस पेशिंट जिसके लिए डॉक्टर ने रिक्वेस्ट किया उसको कुछ तीनों से नोस गीडिंग का प्रॉब्लम आ रहा है इस वजह से डॉक्टर जा है वो उसका ब्लॉटिंग चेक कर हैंगे तो आप देखें अगर प्रो थ्रॉब्लम और एपीटी टाइम के मतलिक आप लों को कोई भी इंफोर्मेशन चाहिए तो इस चैनल का प्ले लिस्ट अल अबाउट हम चाहें और आप उसमें देख सकते हैं कि क्या क्यों प्रीटी टाइम करना या एपीटी टाइम चा करेंगे अगर आप नई स्टूडेंट हैं या अगर आप हैमेटालोजी के इलावा किसी और डिपार्टमेंट में काम करें तो आपके लिए हैं अच्छा अच्छी वीडियो होगी और अगर अभी अभी तक आप लोगों ने नोटिफिकेशन या सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाले लेट्जिल्ट या वीडियो जो भी है वो टाइम पे मिला करें तो आप मैं आपके सार शेयर करूंगी और वीडियो में उस टाइम नहीं बोल रही थी क्योंकि उदर अपना अनौ नहीं था और सौंड इश आएडिंग ताइम की जो नर्मल रहेंज होती है वो टूटो पॉर मिनिट्स छोती है और वो ह अब तो छीए घूल मीनिट्स कर तो अब तो 6-7 मिनिट्स प्लोंन भी चीडियो प्लों को आपको आब करता है आपको आपटीनल इसक़ते हैं अल आधरों में हॉत मॉनियों का तो अब मैं आपके साथ स्टार्ट करूंगी इंगेडिंग टाइम और प्लॉटिक टाइम को और इस वीडियो के लिंक में मेरे दूसरे चैनल का भी लिंक अविलिएफल है प्लीज प्लीज उसको भी असको सब्सक्राइब करें क्यूंकि मुझे आपनों के स्पोर्ट की जरूरत है जैसे आपको इस चैनल में मुझे स्पोर्ट करें उसमें भी आपकी मुझे स्पोर्ट चाहिए और अब आप देखें लेक्चर को वीडियो को अगर आपको पसान और अब हम स्टार्ट करते हैं इस टेस्ट के लिए आपको चाहिए केपलरी ट्यूब्स और फिल्टर पेपर और लेंसेट प्रिक करने के लिए जो के लेटर रॉन में आपको दिखाऊंगी एक दफा फिंगर को साफ करने के लिए या कोई भी स्पिरिट स्वैब चाहिए और स्टॉप वच अवेलिबल नहीं है तो मुबाइल हरे के पास है तो उसमें अरड़ी अवेलिबल है स्टॉप वच फिंगर को आपने अच्छी तरह वो स्पिरिट स्वैब से साफ करना और फिर ड्राय होने के लिए छोड़ देना है और फिर आपने इतनी दुरान में क्या कर अपने मुबाइल पर आपने स्टॉप वच को अन कर देना है और अन मतलब यह कि आप स्टॉप वच खोलें लेकिन स्टार्ट नहीं करें स्टार्ट अप तब करेंगे जब पेशेंट को प्रिक करेंगे तो इतनी देर में देखें फिंगर को बिलकुल स्टेराइल होना चाह है और मिडल फिंगर को चूज करते वे अप थम भी यूज कर सकते हैं और मिडल फिंगर को यूज करते वे इस तरह पेशेंट को जो है वो प्रिक करें और अपनी स्टॉप वच को रेडी कर ले और साथ ही आप केपलरी ट्यूब ले ले और केपलरी ट्यूब लेके फिंगर को से सबसे पहले klotting टाइम के लिए capillary tube को फिल करें और जैसे capillary tube फिल करें तो एक दफ़ा आप time को दुबारा note कर लें और उस हिसाब से फिर एक एक minute के बाद capillary tube को move करके देखेंगे कि जो है glove byna या नहीं बना अब filter में paper की मदद से जो first draw था उसको साफ कर लें और फिर तकरीबन अब यह देखें मैंने 33 सेकंड पर यानि के साफ किया था तो अब मैं इसके लाबाद 33 सेकंड के बाद जो है सोरी हर 30 सेकंड के बाद जो है वो blood को इस तरहां मैं सोरी फिल्टर पेपर की मदद से साफ करती जाओंगी और तब तक हमने इस तरह चेक करते रहें जब तक कि finger से blood आना जो बन नहीं हो जाए अभी देखें अभी यह जैसे 30 सेकंड फिर होंगे तो दुबारा जो है वो patient की finger को थोड़ा सा प्रेस करके देखें कि blood आ रहा है तो जैसे अगर आपको मैसूस हो के blood नहीं आ रहा है तो वो time जो है वो अपने मैयर करना है वो time जो होगा वो bleeding time होगा यानि कि कितने time के बाद blood जो है वो finger से आना stop हो गया है और capillary sorry clotting time के लिए जो है आपने एक मिन बाद जो capillary tube हमने blood की fill की हुई है इसको थोड़ा सा move करके देखें अगर blood अभी भी move हो रहा है तो इसका मतलब है यह देखें यह अभी patient की finger से blood आ रहे है इसका मतलब अभी इसका time जो है वो हम मैयर करते रहेंगे तो फिर हम दुबारा जो है थर्टी सेकिंड के बाद देखेंगे इसी तरह वो filter paper के क्यों जूरूर करती है कि हम आप tissue या cotton से भी कर सकते हैं क्योंकि वो इस्ता इस्ता रुक रहा है और एक point पर आकर रुक जाएगा लेकिन अगर कोई abnormality होगी तो उस सूरत में क्या होगा उस सूरत में जो है वो blood का flow ज्यादा होगा तो वो आपको देखने में असानी हो जाएगी कि यह patient की bleeding time में कोई abnormality है तो इस तरह आप जो है व को फिंगर को साफ कर ले और टाइम नोट कर लें bleeding time के लिए ब्लीडिंग time जो है वह इस patient का था 2 minute 30 seconds और clotting time जो तकरीबन था 6 minute 30 seconds वह कैसे मुझे मालूम पड़ा कि एक मिंट के बाद मैंने capillary tube को move किया और जैसे-जैसे जैसे मूव करती थी वह blood flow move करता था इस capillary tube के अंदर लेकिन एक पॉइंट पे आके यानिके 6 मिनट 30 सेकंड पे आके जो है वो ब्लड जो है वो मुव करना रुप गया था यानिके उसके अंदर बन गया था जब बन जाता है तो ब्लड इस केपलरी ट्यूब में मुव नहीं करेगा अगर आप बेशाग उसको उपर नीचे करेंगे यह देख इस तरह हम करते हैं ब्लीडिंग और क्लोटिंग टाइम आप इस ट्यूब को ब्रेक करके भी देख सकते हैं